नमस्कार, स्वागत करते हैं आप सभी का Sports Yaari में और मैं हूं आपके साथ आयुष। आज का दिन काले अक्षरों से लिखा गया था ओलंपिक्स में और इंडिया के लिए ओलंपिक्स के इतिहास में। तो अगर किसी के पास इसकी स्याही का रबड़ होना तो प्लीज इस दिन को आप मिटा दीजिएगा, क्योंकि मैं या कोई भी भारतवासी अब ये दिन वापस से ओलंपिक्स में अपनी टीम के लिए, अपने भारत के लिए नहीं देखना चाहेगा। तो आज का दिन जो पूरा मनहूसियत से भरा हुआ था, उसमें क्या थी डेवलपमेंट, क्या थी इंडिया की मेडल रैंकिंग में पोजीशन, किस तरीके से इंडिया वापस से हाथ निराशा ही आई है इस आज के दिन भी। तो डे 12 का पूरा राउंड अप लेके आपके समक्ष मौजूद हो चुके हैं। एक एक करके आपको सबसे बारे, सबके बारे में बताएंगे, पर जो सबसे पहला और सबसे काला चैप्टर आज का क्या बल्कि पूरे इतिहास में रेसलिंग के और ओलंपिक्स के लिखा जाएगा, वो है विनेश फोगाट का, जहां दिन के शुरुआत में ही ये खबर आ गई थी कि विनेश फोगाट जो कि कल अपना गोल्ड मेडल मैच के लिए जीत के आई थी, फाइनल्स खेलने वाली थी, उनको कर दिया गया था डिस्क्वालीफाई, क्योंकि वो 50 केजी से 100 ग्राम ओवर वेट वहां पे दिखी थी। और इसी के साथ जो दिन था वो इतने खराब नोट पे शुरू हुआ ना भैया कि जहां वो लड़की जो लग रही थी आपको मेडल प्रॉस्पेक्ट, जो लग रही थी कि आपको पहला गोल्ड मेडल दिलवा सकती है, वो पहले बाहर होती है, उसके बाद हॉस्पिटलाइज्ड होती हैं, उसके बाद ऐसा आता है कि वो उन्होंने सी एस में अपना वहां पे दाखिला दिया है, भाई कोर्ट में गई है वो कि भाई कम से कम ज्वाइंट मेडल भी तो दे दो, कुछ तो दे दो। तो इसमें बहुत सारी डेवलपमेंट हुई। पर इसी के साथ हम आते हैं अपने मैचेस पे, जो मैचेस हुआ, और मैचेस में भी आपको बता दें कि इंडिया के हाथ कुछ बहुत खास नहीं आया है। तो पहले मैच की अगर हम बात करें तो सबसे पहला मैच जो वहां पे था वो था athletics marathon walk mix team finals का, जहां पे आपको प्रियंका और सूरज दिखे और ये दोनों फिनिश नहीं कर पाए थे इस मैराथन रेस वॉक को। मिक्स्ड रिले फाइनल में ये दोनों फिनिश नहीं कर पाए थे, और क्योंकि फिनिश नहीं कर पाए तो रैंकिंग की तो कोई बात ही नहीं होती है। जब आप फिनिश करते हैं तब रैंकिंग की बात आती है, तब टाइमिंग की बात आती है। ये लोग क्योंकि फिनिश नहीं कर पाए तो यहां से ये फाइनल से छट के बाहर ही हो गए। इसी के साथ अगर हम आगे बढ़े अपने नेक्स्ट इवेंट पे तो गोल्फ इंडिविजुअल का आज पहला राउंड हुआ है, 4 राउंड होता है। इंडियन मेंस टीम ने गोल्फ में बहुत ही अच्छा प्रदर्शन नहीं किया, टी फोर्टी वन, टी फोर्टी सेवन पे उन्होंने खत्म किया था। पर वहीं राउंड 1 के दिन आदित्य अशोक ने आपके टाई किया है टी थर्टींथ पोजीशन पे दीक्षा डागर ने वहां पे आपके लिए टाई किया है टी सेवेंथ पोजीशन पे। आपको याद भी होगा कुछ दिन पहले दीक्षा डागर की एक्सीडेंट भी हुई थी, पर भगवान के दया से वहां से वो बिल्कुल सेफ थी। उनकी माताश्री को थोड़ी बहुत चोटें आई थी, पर ऐसा सुनने में आया था कि उसके बाद वो भी ठीक हालात में थी। तो हम चाहते हैं कि यहाँ से दीक्षा डागर अच्छा करे और राउंड फोर पे जब खत्म हो तो वहां पे हमारे लिए एक मेडल अश्योर करे दीक्षा डागर। इसी के साथ अगर हम आगे बढ़े अपने गोल्फ के बाद नेक्स्ट में, तो table tennis women's quarter final में भैया ये था आज का one of the first heart breaks में से एक, जहां इंडियन टीम को जर्मनी के हाथों शिकस्त का सामना करना पड़ा था। रिजल्ट जैसा कि आप देख, देख ही सकते हैं, क्वार्टर फाइनल हार गई थी टीम यहां पे और स्कोर रही थी तीन एक की। जर्मनी ने वन साइडेड डोमिनेट किया, वहां पे इंडियन टीम कहीं खड़ी भी नजर नहीं आ रही थी इनके सामने। और इसी के साथ जो मिक्स्ड में भी इंडिया का सपना था मेडल का टेबल टेनिस में, वो क्वार्टर फाइनल से बाहर होकर खत्म होता हुआ ही नजर आया। टेबल टेनिस के बाद अगर हम आगे बढ़े अपने नेक्स्ट इवेंट पे, तो वो आता है आपका एथलेटिक्स मेंस हाई जंप का क्वालिफिकेशन सिनेरियो था ये, जहां क्वालिफाई करने पे आप आगे जाते हैं, पर यहां से सर्वेश कुशारे एलिमिनेट हो गए क्योंकि उन्होंने तेरहवें रैंक पे खत्म किया था। और मेंस हाई जंप में भैया आपको खत्म करना पड़ता है टॉप के पोजीशंस पे। अगर आप टॉप के पोजीशंस पे खत्म नहीं कर रहे हैं तो फिर तेरहवां स्थान तो भैया बहुत ही पीछे हो जाता है आपके लिए। तो यहां से इनके लिए भी कहीं ना कहीं वो जो सपना था वो खत्म होता हुआ ही नजर आया। इसी के साथ अगर हम एथलेटिक्स के बाद आगे बढ़े, मेंस हाई जंप के बाद आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट राउंड में, नेक्स्ट इवेंट पे, तो वहां पे एथलेटिक्स विमेंस जैवलिन क्वालिफिकेशन था, जहां पे अन्नू रानी थी। इन्होंने वहां पे हार का मुंह देखा, रैंक फिफ्टीन थी, कुछ बहुत अच्छी रैंक नहीं थी, वहां पे आपको ऊपर खत्म करना पड़ता है। जैसा आपने देखा नीरज चोपड़ा थे, उन्होंने टॉप को ये नंबर वन पे उन्होंने फिनिश किया था और वहां पे अगर आप ऐसा कुछ प्रदर्शन करते हुए दिखती अन्नू रानी जी तो आपके लिए बातें आगे बढ़ती। पर आज निराशा के साथ ये बोलना पड़ रहा है कि आपके लिए भी ये PARIS OLYMPICS 2024 का जो सफर था ये खत्म होता हुआ ही नजर आया। इसी के साथ एथलेटिक्स के बाद अगर हम आगे बढ़े अपने नेक्स्ट इवेंट पे, तो वो था हमारा नेक्स्ट इवेंट जो था वो था एथलेटिक्स विमेंस 100 मीटर हर्डल का, जहां पे ज्योति राज आपको दिखी थी। उसके बाद इनका सेवेंथ रैंक था, टाइमिंग इनकी 13 सेकंड और 16 मिली सेकंड्स में थी। और ये रेपरचार्ज राउंड में आपको फिर कल को दिखने वाली हैं, जहां पे ये सब्जेक्ट टू क्वालिफिकेशन, अगर रेपरचार्ज राउंड में अच्छे पोजीशन पे खत्म करती है तो सेमीफाइनल्स में पहुंचेंगी, नहीं तो कल इनके लिए भी PARIS OLYMPICS 2024 के दरवाजे बंद होते हुए ही नजर आएंगे। इसी के बाद 100 मीटर हर्डल से अगर हम आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट इवेंट पे, तो हमारा जो नेक्स्ट इवेंट था वो था wrestling. Wrestling women's 53 KG round of 16 semifinals का, जहां पे आपको अंतिम पंगल दिखी। भैया अगर वन साइडेड छितरौल किसी को बोला जाता है तो आप एक बार ये मैच जाके देख लीजिएगा। 10-0 से ये हारी जेनेप से, और वो तो मतलब मजाक कर रही थी वहां पे कोर्ट में इनके साथ, पर कोई नहीं, होप सो अंतिम इसके बाद अच्छे से और प्रयास करेंगे और नेक्स्ट ओलंपिक्स में आपको फिर इससे बेहतर करते हुए दिखेंगी। रेसलिंग विमेंस के बाद अगर हम आगे बढ़े अपने नेक्स्ट इवेंट में, हमारा नेक्स्ट इवेंट था ट्रिपल जंप मेंस कैटेगरी में, जहां आपको प्रवीण दिखे जिन्होंने बारहवें रैंक पे खत्म किया ग्रुप ए में। डिस्टेंस था इनका 16.25 मीटर और अब्दुल्ला अबू बकर ने खत्म किया तेरहवें रैंक पे ग्रुप बी में, जहां पे इनका डिस्टेंस था 16.49। आपको यह भी बता दें कि ये जो ट्रिपल जंप की कैटेगरी होती है ना, इसमें दोनों ग्रुप से टॉप 12 कंटेंडर जो होते हैं वो नेक्स्ट राउंड में जाते हैं। और अगर हम इनकी ओवरऑल पोजीशन की बात करें तो प्रवीण ने वहां इक्कीसवें स्थान पे खत्म किया और अबू बकर ने वहां पे लगभग सत्ताईसवें स्थान पे या फिर वाइस वर्सा, इन्होंने इन दोनों में से किसी एक स्थान पे इन दोनों में से किसी ने खत्म किया है। तो ऐसा था भैया कि यहाँ से इनके लिए भी अब सफर खत्म हो चुका है क्योंकि बहुत ज़्यादा पीछे रह गए। अच्छा, अगर ये 17 मीटर से ज़्यादा डिस्टेंस पे अगर जंप मारे मारते ना तो फिर इनका क्वालिफिकेशन हो जाता, पर ये 16 पे ही रुक गए थे, तो यहाँ से इनके लिए भी जो थी वो बैड न्यूज़ ही सामने आई। इसी के साथ अगर हम आगे बढ़े अपने नेक्स्ट इवेंट पे, वेट लिफ्टिंग मीराबाई चानू, यार बस एक केजी से यहां पे रह गया इनके हाथ से ब्रोंज। आपके साथ ये पूरा हमने वॉच अलोंग भी किया, आपको बताया जिस तरीके से स्नैच में अपना पर्सनल बेस्ट मारा मीराबाई चानू ने, 88 वहां पे चली गई थी। क्लीन एंड जर्क में 111, उसके बाद गई थी 114 के लिए, पर वो अटेम्प्ट हो नहीं पाया, वो अटेम्प्ट फेल हो गया। और यार ये जो चौथे का ठप्पा हमारे ऊपर लग गया है ना, अब कोई एक पिटीशन डालो या फिर बोलो हमारे गवर्नमेंट कोई पिटीशन डालने आईओसी को कि भाई अब जो चौथे मेडल चौथे नंबर पे आता है ना उसको भी एक मेडल आप मुहैया करवाइए, क्योंकि ये चौथा चौथा लेके तो भाई ऐसा परेशान हुए हैं इस बार हम भारतवासी ना कि क्या बताएं। लक्ष्य सेन चौथे पे, आर्चरी में आप चौथे पे, मनु भाकर 25 मीटर में चौथे पे, यहाँ पे मीराबाई चानू मीराबाई चानू चौथे पे, चौथा तो मतलब पीछा छोड़ने का नाम ही नहीं ले रहा है। और बस एक केजी से ये जो आप टोटल वेट देख रहे हैं 199, जिन्हें ब्रॉन्ज मिला वो 200 केजी पे उन्होंने खत्म किया था और यहाँ पे मीराबाई चानू ने 199 केजी पे खत्म किया था। तो ये एक केजी से हमारे लिए जो मेडल था वो आने से रह गया यहाँ पे। इसी के साथ अगर हम आगे बढ़े 49 केजी वेट, वेट लिफ्टिंग से अगर हम आगे जाते हैं तो एथलेटिक्स मेंस जो कि आज का लास्ट इवेंट भी था, 3000 मीटर के ये फाइनल्स का राउंड था ये, जहां अविनाश साबले ने ग्यारहवें नंबर पर खत्म किया। टाइमिंग एट पॉइंट फोर्टीन पॉइंट एटीन, मतलब 8 मिनट 14 सेकंड और 18 मिली सेकंड में इन्होंने ख़त्म किया। वहाँ मोरक्को के जो थे, जो उस टाइम भी जब क्वालिफिकेशन सिनेरियो चल रहा था वहाँ पे फर्स्ट आए थे, उन्होंने ही यहाँ पे जीता भी है। तो कहीं ना कहीं अविनाश के लिए भी एक बहुत बड़ा डिसअपॉइंटमेंट रहा आज का दिन, पर कोई नहीं, इससे इंडिया उभरेगी, इससे इंडिया ओवरकम करेगी। और जिस तरीके से हमने जज्बा दिखाया है आपको अगले ओलंपिक्स में और ज़्यादा बेटर करते हुए इंडिया की कंटिंजेंट नज़र आ सकती है, क्योंकि कल भी हमारे कुछ मैचेस है। कल हमारा ब्रोन ब्रोंज मेडल मैच है आपका हॉकी में, और फिर आपका नीरज चोपड़ा का भी मैच है कल को फाइनल्स, तो वहाँ भी फिंगर्स क्रॉस्ड है कि कोई ना कोई हमें मेडल ज़रूर मिलेगा। तो इसीलिए आपको एक बार बता देते कि कल का पूरा SCHEDULE क्या था। तो एक बार पूरे SCHEDULE पे अगर हम चले अपने कल के दिन का, तो तेरह डे थर्टीन है SCHEDULE आठ अगस्त का। पहले गोल्फ में आपको आदिति और दीक्षा वहां पे दिखेंगी राउंड टू के लिए साढ़े बारह बजे। एथलेटिक्स विमेंस हंड्रेड मीटर हर्डल्स में आपको रेप चार्ज में ज्योति दिखेंगी। जैसा मैंने आपको बताया, अगर यहाँ से जीतती हैं वो, यहाँ से अच्छा करती हैं तो सेमीफाइनल्स में जाएंगी दो पाँच में। रेसलिंग में आपको वहाँ पे राउंड ऑफ सिक्सटीन टू सेमीफाइनल्स में अमन शहरावत दिखेंगे तीन बजे। रेसलिंग वही विमेंस में आपको अंशु मलिक दिखेगी। हॉकी की बात करें, हॉकी में वहां पे आपको मेंस में ब्रोंज मेडल मैच होने वाला है। जैसा मैंने आपको बताया साढ़े पांच बजे इंडिया वर्सेस स्पेन का मैच होने वाला है। होप्स हो कि इंडिया वहां पे अच्छा परफॉर्म करे और ब्रोंज मेडल लेके आए फिर से। वहीं एथलेटिक्स की अगर बात करें तो एथलेटिक्स में मेंस जैवलिन फाइनल है। ये एकमात्र वो इवेंट है ना जिसके लिए हर एक भारतवासी अपने घर पे ना अभी मंदिर में होगा तो वहां पे अगरबत्ती दिखा रहा होगा कि भाई यहाँ से नीरज चोपड़ा हमारे लिए कुछ कर दें और मिल जाए फिर से हमें अपना एक दूसरा गोल्ड मेडल। तो रात को ग्यारह बज के पचपन मिनट पे वहां पे नीरज चोपड़ा का भी मैच है। आपको नीरज चोपड़ा के मैच के लिए कहां आना है, कहीं और नहीं, Sports Yaari पे, क्योंकि कल को करेंगे आपके साथ ये मैच पूरा लाइव स्ट्रीम और आपको बताएंगे कि भैया होप सो गुड न्यूज़ ही मिले वहां से और हम वहां पे जीत ही आपको बता पाएं। तो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जल्दी से घंटी दबा दीजिएगा वो बेल नोटिफिकेशन वाली, ताकि जैसे ही हम LIVE आए फटाक से आपको नोटिफिकेशन आ जाए। और अगर वीडियो पसंद पड़ी हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाजत। जय हिंद, जय भारत।